हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं मोहित कुमार और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel tech M S Mohit. तो भैया Flipkart ने आईफोन वालों को बहुत बुरा झटका दे दिया है। जैसा कि आपको अगर जो लोग Flipkart पर रेगुलर जा रहे होंगे, क्योंकि सेल शुरू होने वाली थी 23 से और ये 30 सितंबर तक चलेगी, तो जो भी रेगुलर अगर Flipkart के पेज पे जाते होंगे, अगर आईफोन के जो भी अगर सोच रहे होंगे लेने के लिए, तो अक्सर वो आईफोन की प्राइस को चेक कर रहे होंगे। तो जैसा कि पता है कि वो फोर नाइन से स्टार्ट होने के लिए दिखा रहा था, क्योंकि जब वो रोलिंग करके स्क्रॉल कर रहा था उसमें फोर फाइव लास्ट डिजिट थे, तो ऐसा लोगों को लग रहा था कि आईफोन 13 जो है वो फोर नाइन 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 जीरो में मिल जाएगा, जो कि होते हैं टोटल मिला के उनचास हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में। तो लोगों को यही लगा था कि लगता है इस बार आईफोन 13 उनचास हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में इजीली ढंग से मिल जाएंगे। लेकिन उनचास हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये की तो बात ही छोड़िए, जो प्राइस खुल के आई थी तेईस तारीख को, वो भी प्राइस लगभग आईफोन 13 की बात किया जाए तो चार हज़ार बढ़ गई है। तो जो लोग आईफोन लेने वाले थे, जो कि प्राइस के हिसाब से देख के लेने वाले थे कि पचास हज़ार के लमसम आ जाएगा तो मैं ले लूंगा, तो मुझे तो नहीं लगता कि वो लोग आईफोन 13 शॉपिंग करेंगे, क्योंकि उस हिसाब से अगर देखा जाए तो वो सीधे सीधे पचास हज़ार के हिसाब से देखा जाए तो वो आठ हज़ार रुपये बढ़ चुकी है। तो अभी क्या है कि सेल शुरू होने से पहले नॉर्मल पेज पे ही Flipkart के सामने ही प्राइस शो कर रहा था, फोर लिख के और स्पेस दिया गया था, फिर नाइन नाइन जीरो लिखा गया था। तो लोगों को लगा कि आईफोन 13 जो है वो स्टार्ट होगा। बीच में अगर लास्ट डिजिट की भी बात किया जाए तो नाइन के बाद कोई डिजिट तो आएगी नहीं, फिर से वो जीरो से रोलिंग होगा। तो लोगों को लग रहा था कि उनचास हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में इजीली ढंग से आईफोन 13 जो कि बेस वेरिएंट एक सौ अट्ठाईस जीबी होता है वो मिल जाएगा। लेकिन जब सेल स्टार्ट हुआ 23 को, और मुझे भी ये बात पता नहीं चलती, लेकिन मेरे एक मित्र को लेना था तो वो बोला कि तुम चेक करते रहना, जो भी प्राइस होगा चाहे घटेगा या बढ़ेगा कुछ भी मुझे इन्फॉर्म कर देना। तो जैसे ही सेल स्टार्ट हुई तेईस तारीख को रात में ही, तो मैंने तुरंत उसे चेक किया, तो वहाँ पे डायरेक्टली जो प्राइस थी वो उनचास तो कभी नहीं आई, हाँ लेकिन वहाँ पे तिरपन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये शो कर रहे थे आईफोन 13 एक सौ अट्ठाईस जो बेस वेरिएंट की मैं बात कर रहा हूँ। और वहीं अगर 11 की बात कर लिया जाए तो 11 की भी अगर प्राइस देखा जाए तो जो शो कर रहा था वो तेईस तारीख के रात में वो तीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये थी। और वहीं अगर 12 मिनी की बात कर लिया जाए तो उसका प्राइस जो शो हो रहा था वो तैंतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये की थी। वहीं अगर 13 प्रो की बात किया जाए तो उसका प्राइस जो है कि इक्यानवे हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये शो हो रहा है। और वहीं बात कर लेते हैं 13 प्रो मैक्स की, तो उसका प्राइस शो कर रहा था एक लाख एक हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये। लेकिन मैं तेईस तारीख को सुबह तक चेक कर रहा था तो आईफोन के जितने भी डील थे मैंने बता दिया यही प्राइस शो कर रहा था। लेकिन कल अचानक रात में मेरे मित्र ने फोन किया, बोला कि जो तुम स्क्रीनशॉट शेयर किए हो उसमें तो प्राइस तिरपन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये दिखा रहा है, लेकिन अभी मैं अभी चेक कर रहा हूँ ऑर्डर करने के लिए तो वहाँ पे प्राइस सत्तावन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये दिखा रहा था।
तो मैंने बोला कि आप उसे ठीक से चेक करो, मैं जो भेजा स्क्रीनशॉट लेके भेजा तुम खुद देख लो। तो बोला कि मैं करीब दस मिनट से चेक कर रहा हूँ, मुझे नहीं समझ में आ रहा है, इसलिए मैंने तुमको कॉल किया है, तुम जरा अपने में देखो तुम्हारे में प्राइस क्या शो कर रहे हैं। तो जब मैंने अपना Flipkart ओपन किया तो वहाँ पे मुझे भी वही प्राइस शो होने लगी थी सत्तावन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये, जो कि नॉर्मल प्राइस जो तिरपन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये थे उससे चार हज़ार बढ़ गया था। तब मैंने फिर आईफोन 11 की प्राइस चेक किया तो आईफोन 11 के प्राइस में भी 2000 की बढ़ोतरी हो गई थी, वो तीस हज़ार से बढ़ के बत्तीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये हो गए थे। और अगर आईफोन 12 मिनी की बात किया जाए तो उसका भी प्राइस बढ़ के एक हज़ार रुपये तैंतीस हज़ार नौ सौ नब्बे से वो सीधे सीधे चौंतीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये हो गए हैं। अगर किसी के प्राइस में नहीं बढ़ोतरी हुई थी तो वो था आईफोन 13 प्रो और आईफोन 13 प्रो मैक्स। वो पहले जितना शो कर रहा था तेईस तारीख के नाइट में, कल भी शाम तक उतना ही शो कर रहा था, लेकिन बाकी आईफोन 11, आईफोन 12 मिनी और आईफोन 13 के प्राइस बढ़ चुके थे। अब ऐसा Flipkart क्यों कर रहा है मुझे नहीं पता, मैं तो खुद कंफ्यूज हूँ कि अचानक से मतलब पहले उनचास की सेलिंग दिखा के कि उनचास में हो सकता है लोगों ने ऐसा सोचा, चलिए उसको मैं नहीं मानता हूँ क्योंकि वहाँ खाली स्पेस था, वहाँ कुछ भी अंक आ सकता था। लेकिन तिरपन हज़ार दिखाने के बाद ऐसा क्यों हुआ मुझे नहीं पता। लेकिन जहाँ तक मुझे लग रहा है उस रीजन की बात किया जाए तो मैंने देखा था कि दो तीन दिन पहले से ही उस पर आ रहा था कि आप एक रुपया एडवांस जमा करके अपने ऑर्डर को पहले से ही बुक करा सकते हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जो भी एक रुपया दे के पहले से बुक कराया होगा वो ऑर्डर करेगा तो उसे हो सकता है तिरपन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में मिले आईफोन थर्टीन, बट ये मुझे कंफर्म नहीं है। तो फिलहाल जो आईफोन थर्टीन लेने वाले थे उनके लिए तो बहुत ज़्यादा प्राइस हो गया है क्योंकि सीधे सीधे चार हज़ार बढ़ गया है। और जो लोग अगर उनचास हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये सोचे होंगे प्राइस कितना आएगा तो उस हिसाब से तो फिर मान के चलिए कि वो तो आठ हज़ार रुपये ज़्यादा हो गए हैं। तो जो नॉर्मल लोग लेने वाले थे मुझे तो नहीं लगता कि वो लोग शॉपिंग करेंगे। फिर भी मैं आपको बता दे रहा हूँ, अगर फिर भी आप अगर आईफोन थर्टीन चाहे जो भी आईफोन लेना चाह रहे हैं तो मैं यही बोलूँगा कि आप वेट कर लीजिए, रुक जाइए, क्योंकि कभी-कभी ऐसा भी होता है कि सेल के लास्ट वाले दिन वो प्राइस फिर से दो तीन हज़ार रुपये जो बढ़ी रहती है उसको कम कर देते हैं, क्योंकि लास्ट डे चल रहा होता है सेल का, ताकि उनका अधिक से अधिक प्रोडक्ट बिक सके। तो आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए, अट्ठाईस उनतीस तीस तारीख को देखिए आईफोन थर्टीन की प्राइस क्या होती है, या फिर इलेवन लेना चाह रहे हैं तो इलेवन की प्राइस क्या होती है, या फिर ट्वेल्व मिनी लेने के लिए सोच रहे हैं तो उसकी प्राइस क्या होती है। बाकी जिसको थर्टीन प्रो और प्रो मैक्स लेना है तो इजीली ढंग से ले सकता है, क्योंकि उसका प्राइस उतना ही है जितना तेईस तारीख को नाइट में शो कर रहा था, उसमें कोई भी मतलब बढ़ोतरी नहीं हुई है। लेकिन ऐसा पहली बार हुआ, इससे पहले भी हमेशा बिग बिलियन डे सेल आते हैं, क्योंकि जो आईफोन लवर होते हैं खास तौर से इस सेल का इंतजार करते हैं, क्योंकि जिस साल ये आता है उस साल अगर जो आईफोन रिलीज होता है उसकी प्राइस तो नहीं घटती है, लेकिन उसके पिछले तीन साल के जो आईफोन होते हैं उनकी प्राइस जरूर कुछ ना कुछ बहुत ज़्यादा ही घट जाती है, अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाता है। तो लोग सोचते हैं चलो इस बार मैं बिग बिलियन डे सेल में आईफोन ले लूँगा।
लेकिन Flipkart में ऐसा क्यों किया मुझे नहीं पता। ऐसा अगर उसे करना ही था तो अब तो अब तेईस तारीख के रात में ही सीधे सीधे सत्तावन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये शो किए होते, तो इससे लोगों को वो चीज़ खलता नहीं। जैसे अभी क्या है कि मैंने तिरपन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये देख लिया हूँ, इसलिए मुझे अजीब लग रहा है कि मतलब ऐसे कैसे अचानक से बढ़ गया। वही मैं तेईस तारीख को ही देखा होता सत्तावन हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये तो मुझे बुरा नहीं लगता या किसी को भी बुरा नहीं लगता कि भाई सेल लगी, अपने हिसाब से प्राइस कम होती है, जितना मैं प्राइस कम कर दिया कम कर दिया, उसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते थे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो फिलहाल आप लोग वेट कर लीजिए, लास्ट दिन में अगर फिर भी आपको लेना होगा तो प्राइस घटे या बढ़े आप ले लीजिएगा, लेकिन अभी मत लीजिएगा, अभी वेट कर लीजिए चार पाँच दिन। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। यदि आपकी कोई राय है तो हमें INSTAGRAM पे या कमेंट में आके जरूर बताएं। और आप नए और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी का आइकन को जरूर दबा लीजिएगा ताकि हमारी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।